जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ें, अपने करियर में आप ढेर सारी सक्सेस हासिल करें। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव 1111 में। आपको पता है आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पर हम रीडिंग करने वाले हैं और वो ये है कि आपके भाग्य में कैसे फ्यूचर स्पाउस लिखे हैं, आपके भाग्य में कैसे पार्टनर लिखे हैं, आपके फ्यूचर स्पाउस कौन होंगे, कैसे होंगे, सब कुछ उनके बारे में डिटेल में बताने वाले हैं। ठीक है, तो आपको लंबी सी गहरी सी सांस लेनी है, ईश्वर का नाम लेना है, किसी और का नहीं। ठीक है, ईश्वर का नाम लीजिए, आंखें बंद करके ईश्वर से प्रे करिए कि वो आपको सही रास्ता दिखाएं और उसके बाद आप एक ऑप्शन चूज़ कर लीजिए जो ऑप्शन आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा हो, जो ऑप्शन आपको अपनी तरफ आकर्षित कर रहा हो। ठीक है, उसके बाद देखिए कि आपके भाग्य में कैसे फ्यूचर स्पाउस लिखे हैं, कैसे पार्टनर लिखे हैं, आपके फ्यूचर स्पाउस कौन होंगे और कैसे होंगे, उनका नेचर कैसा होगा, सब कुछ बताएंगे। ठीक है, तो I hope आपने पाइल चूज़ कर लिया होगा। अब एक बात और, अगर किसी वजह से जो ऑप्शन आप चूज़ करते हैं वो मैच नहीं होता है तो थोड़ी सी समझदारी दिखाइए, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कभी कभी रीडिंग पूरी मैच करती है, कभी कभी थोड़ी बहुत मैच करती है, कभी कभी बिल्कुल भी नहीं करती है, है ना? क्योंकि ये आपकी पर्सनल रीडिंग तो है नहीं जो सिर्फ आपके लिए की गई हो। इसमें बहुत सारे लोगों की एनर्जी होती है, तो समझदारी तो दिखानी पड़ेगी ना। अगर जो ऑप्शन आपने चूज़ किया है वो आपसे मैच ना करे तो एक बार आप दूसरे ऑप्शंस भी चूज़ करके देखिए, क्या पता वो मैच कर जाए आपसे, है ना। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर 1, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव 1111 में। डियर, आपने चूज़ किया है पाइल नंबर 1 को और आप जानना चाहते हैं कि आपके फ्यूचर स्पाउस कौन होंगे, कैसे होंगे और ईश्वर ने आपके भाग्य में कैसे पार्टनर लिखे हैं। तो चलिए हम सब कुछ डिटेल में बताएंगे। उसके पहले यहाँ पर उनका साइन और एलिमेंट क्या है ये बता देते हैं, उनकी डेट ऑफ बर्थ क्या हो सकती है, हो सकता है कि आप उनसे मिल चुके हों, थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा ना आपको। और उनके नेम का फर्स्ट लेटर, उनका इनिशियल बता देते हैं। ठीक है, इधर जो बहुत स्ट्रॉन्ग साइन है वो है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, वाटर साइन, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर है जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि भी है, एरीज, लियो, सैजिटेरियस भी है, मेष, सिंह, धनु राशि। लेकिन टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न थोड़ा सा कम लग रहा है, थोड़ा सा कम है लेकिन कम है, ठीक है। तो आपको बिल्कुल ये नहीं सोचना है कि अगर आप अर्थ साइन है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है तो आपको टेंशन लेनी है, नहीं नहीं नहीं, टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। पूरी रीडिंग देखनी है। अब चलिए हम बात कर लेते हैं इनके डेट ऑफ बर्थ की। इनका जन्म किसी भी महीने की 9 तारीख, 3 तारीख, 18 तारीख, 13 तारीख, 4 तारीख, 21 तारीख, 12 तारीख, ठीक है। और देखिए 31 तारीख, 28 तारीख, 22 तारीख, 8 तारीख, 14 तारीख को हुआ होगा, ठीक है। बर्थ मंथ की बात करें, जून बहुत स्ट्रांग है, जून, मार्च और देखिए अगस्त और देखिए सितंबर, सितंबर बहुत स्ट्रांग है। अप्रैल, जी हाँ, अप्रैल भी बहुत स्ट्रांग है। और यहाँ पर मई भी है, समझ रहे हैं, मई भी बहुत स्ट्रांग है। यहाँ पर मई भी बहुत स्ट्रांग है। उसके बाद यहाँ पर दिसंबर है। बस इतना ही है, ठीक है। अब इनिशियल की बात करें, यू, इनका जो नाम है वो यू से स्टार्ट हो सकता है, यू और R, T, L, M, A, G, V, S, B और P, ठीक है। तो ये यहाँ पर इनके नेम का इनिशियल है। अब आप हमें पहले रिश्वत दे दीजिए, क्योंकि आपको इतने अच्छे पार्टनर मिलने वाले हैं, इतने अच्छे पार्टनर मिलने वाले हैं, क्या पता कि मिल भी चुके हों। अब हम जो जो चीज़ें आपको बताएंगे उनके बारे में वो आपको ध्यान से सुननी है। उसके बाद हो सकता है कि आपको लगे कि हाँ मैं तो इससे मिल चुकी हूँ, और अगर आप नहीं मिले हैं तो बहुत जल्द आप उनसे मिलने वाले हैं। आपके भाग्य में ऐसे ही पार्टनर लिखे हुए हैं, ठीक है। फ्यूचर स्पाउस ऐसे ही लिखे हुए हैं।
तो रिश्वत दे दी आपने हमें? पक्का कमेंट बॉक्स में रिश्वत चाहिए हमें। रिश्वत में आपको एक तो हमसे प्रॉमिस करना है कि लाइफ में कोई भी सिचुएशन हो आप कभी भी परेशान नहीं होंगे, पॉजिटिव रहेंगे और मन में एक बात हमेशा याद रखेंगे कि कैसी भी सिचुएशन हो, कितनी भी नेगेटिव हो, लेकिन वो बहुत समय तक टिक नहीं सकती, क्योंकि यहाँ पर कोई भी सिचुएशन एक जैसी हमेशा नहीं रहती, ठीक है। और हमारी रिश्वत थोड़ी सी बढ़ गई है, बताएं दूसरी बताएं। एक तो आपकी पॉजिटिव वाली स्माइल तो है ही, और हमें ये चाहिए कि आप अभी इसी वक्त universe को हमारे कमेंट बॉक्स में ग्रेटिट्यूड सेंड करें। आप ग्रेटिट्यूड दीजिए ईश्वर को, thank you बोलिए, हर एक चीज़ के लिए thank you बोलिए अभी इसी वक्त, ठीक है। और चलिए आपके पार्टनर कैसे होंगे हम आपको एक सॉन्ग के थ्रू सुनाते हैं, उनको पाकर आपकी जो फीलिंग्स होंगी, ठीक है। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। तेरी मोहब्बत से सांसें मिली हैं, सदा रहना दिल में करीब होके। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। तेरी चाहतों में कितना तड़पे हैं, सावन भी कितने तुझ बिन बरसे हैं। जिंदगी में मेरी सारी जो भी कमी थी, तेरे आ जाने से अब नहीं रही। सदा ही रहना तुम मेरे करीब होके, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से।
आप ये कहेंगे उनसे और वो भी आपसे यही कहेंगे कि मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। कैसे फ्यूचर स्पाउस लिखे हैं आपके भाग्य में? बहुत ही ज़्यादा केयरिंग, बहुत ही ज़्यादा फिक्र करने वाले, आपका बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखने वाले, आपकी परवाह करने वाले, आपको क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, सब कुछ, जैसे कि आपको लेकर बहुत ही ज़्यादा हर वक्त फिक्रमंद रहने वाले। पता है, उनकी हमेशा कोशिश रहेगी, आप मेल के लिए देख रहे हो, फीमेल के लिए देख रहे हो, कि आप जो भी ड्रेसेस पहने वो उनकी पसंद की पहने। हाँ, आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग होते हैं रिलेशनशिप में, हर एक इंसान सोचता है कि मैं कुछ खरीदूं, कुछ पहनूं, वो मेरी पार्टनर की पसंद का हो, वो उसे अच्छा लगे। जैसे कि कभी-कभी हमने बहुत सारे लोगों को देखा कि वो किसी से पूछते हैं, अपने पार्टनर से पूछते हैं कि ये मैं ले लूँ, ये कैसा लग रहा है, तो हमें क्या मतलब है, जो तुम देख लो, जो तुम्हें सही लग रहा हो ले लो। जैसे कि उन्हें कोई इंटरेस्ट ही नहीं रहता, समझ रहे हैं? तो आपके फ्यूचर स्पाउस ऐसे नहीं होंगे। वो ये समझ लीजिए कि आपको अपने तरीके से, अपने हिसाब से बना के रखेंगे, उन्हें जो जो पसंद है। ऐसा नहीं है कि वो आपके ऊपर अपनी मन मर्जियाँ थोपेंगे कि नहीं तुम्हें यही पहनना है, तुम्हें यही करना है, लेकिन उन्हें जो पसंद होगा वो आपको ज़रूर बताएंगे कि तुम इस ड्रेस में बहुत अच्छी लगोगी, तुम बहुत अच्छे लगोगे, तुम प्लीज़ ये करो, ऐसे करो, ऐसे हेयर स्टाइल बनाओ, ऐसा ड्रेसिंग सेंस होना चाहिए, ऐसे शूज़ होने चाहिए, मतलब कि सब कुछ वो आपको अपनी पसंद बताएंगे, समझ रहे हैं? तो बहुत ज़्यादा आपको लेकर केयरिंग होने वाले हैं, हर वक्त आपका ख्याल रखेंगे। आपकी तबीयत ख़राब होती है तब भी एक तरीके से उनकी कोशिश होगी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा आपके साथ टाइम स्पेंड करें, क्योंकि उन्हें पता है कि जब तबीयत ख़राब होती है इंसान थोड़ा सा अकेलापन फील करता है, तो कभी भी आपको अकेलापन फील नहीं कराने वाले। सबसे पहली बात, पता है, बहुत ही ज़्यादा मैच्योर, बहुत ही ज़्यादा समझदार इंसान होंगे आपके जो फ्यूचर स्पाउस होंगे। जी हाँ, और देखिए बहुत ही ज़्यादा धार्मिक और आध्यात्मिक टाइप के होंगे, समझ रहे हैं? पूजा पाठ करना, मंदिर जाना, नियम धर्म से रहना, समझ रहे हैं, हर चीज़ को फॉलो करना, रूल्स को फॉलो करना, और काफ़ी नॉलेजेबल होंगे, काफ़ी स्पिरिचुअल भी होंगे, रिलीजियस भी होंगे, प्लस स्पिरिचुअल भी होंगे। उन्हें हर तरह का ज्ञान होगा, ये समझ लीजिए। वो भेड़ चाल चलने वालों में से नहीं होंगे, उन्हें हर चीज़ का एक साइंटिफिक रीज़न पता होगा। तो एक तो बहुत अच्छी बात यह है कि बहुत ज़्यादा समझदार होंगे, समझ रहे हैं।
आप जिनके लिए भी देख रहे हैं, बस आप इतना समझिए कि आपके तो भाग्य खुलने वाले हैं, क्योंकि आपके भाग्य में जो फ्यूचर स्पाउस लिखे हैं, ईश्वर ने एक गजब का इंसान आपके लिए चूज़ करके रखा हुआ है। अगर अब तक आपकी ज़िंदगी बर्बाद थी, बेकार थी, आपकी ज़िंदगी में अच्छे लोग नहीं आ रहे थे, बुरे लोग आए थे, तो टेंशन मत लीजिए, अब आपकी शिकायतें एंजल्स दूर करने वाले हैं। हम सबका अपना अपना पर्सनली कुछ कर्मा होता है, हमें याद नहीं रहता, लेकिन हमें वो क्लीन तो करना पड़ता है। तभी कहते हैं कि कर्म सोच समझ कर करो, है ना। अब देखिए, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव होंगे, सेंसिबल होंगे और ऐसे होपलेस होने वाले नहीं होंगे, ऐसे डरपोक टाइप नहीं होंगे, समझ रहे हैं। उन्हें दुनियादारी की बहुत, जैसे कि दुनियादारी का उन्हें बहुत अनुभव होगा, बहुत एक्सपीरियंस होगा और निराशावादी नहीं होंगे, होपलेस होने वाले नहीं होंगे। अगर आप लाइफ में निराश होते हैं तो वो आपको भी मोटिवेट करने वाले होंगे। जी हाँ, वो अपनी ज़िंदगी में एक चीज़ बहुत अच्छे से सीख चुके हैं कि हम जैसा सोचते हैं वैसा होता है। तो ये समझ लीजिए कि वो कभी नेगेटिव सोचते नहीं हैं। क्यों? उनकी लाइफ में क्या पॉजिटिव सिचुएशन ही हमेशा रहती है, क्या नेगेटिव नहीं आती? डेफिनेटली आती हैं, ज़रूर आती हैं, लेकिन वो उसमें बैलेंस बनाना बहुत अच्छे से जानते होंगे, ये समझ लीजिए। और उन्हें पता है कि जो मुझे चाहिए वो मुझे कैसे मैनिफेस्ट करना है। एक तरीके से बहुत गजब के मजिशियन टाइप होंगे वो, जैसे कि उनके अंदर अट्रैक्शन पावर बहुत ज़्यादा होगी और जो पाना चाहते हैं उसके प्रति ना वो बहुत जुनूनी हो जाते हैं कि मुझे ये पाना है, मुझे ये चाहिए और मुझे इसे पाने के लिए जिस हद तक भी गुजरना पड़े मैं गुजरूंगा। अब ऐसा नहीं कि वो अपने मन में कोई नेगेटिव चीज़ें पाल के रखते हैं कि मुझे ये चाहिए वो चाहिए, नहीं, अपने एम के प्रति, अपने करियर के प्रति, जैसे कि आपके लिए अगर कुछ ख़रीदना है और उनके पास अभी जैसे कि इतना बजट नहीं है, अगर उन्हें ये पता चल जाए कि आपको ये पसंद है और वो उनके बजट से बाहर है, तो वो जुनूनी हो जाएंगे कि मैं जब तक ये चीज़ ख़रीद नहीं लेता, ख़रीद नहीं लेती उसके लिए, तब तक मुझे आराम नहीं करना है। और वो बहुत पॉजिटिव होकर उसे मैनिफेस्ट करते हैं और उसके प्रति कर्म भी करते हैं, समझ रहे हैं? ऐसे इंसान होंगे। प्रेम तो जैसे कि कूट कूट कर भरा होगा उनके अंदर। और उनका नेचर बताएं, थोड़ा सा पॉजेसिव होने वाले हैं आपको लेकर, थोड़ा सा, जैसे कि रोक टोक नहीं करेंगे आपकी ज़िंदगी में कि आप ये ना करो वो ना करो, लेकिन आपको बताएंगे ज़रूर कि मुझे ये पसंद नहीं है। ना ना करना आपके ऊपर होगा, लेकिन वो आपको बताएंगे कि मुझे ये पसंद नहीं है। हाँ, उनकी एक आदत ऐसी होगी, अगर कोई काम ऐसा है जो आप करते तो हैं पर उनसे छुपाते हैं, झूठ बोलते हैं, वो आपके सामने इतना सहज होकर रहेंगे कि आप उनसे कुछ छुपा ही ना सकें।
सबसे पहले तो आपके बहुत अच्छे दोस्त बनेंगे, समझ रहे हैं, बहुत अच्छे दोस्त बनेंगे वो आपके, कि आप उनसे कुछ भी ना छुपा सको। लोग कहते हैं ना कि इंसान अपने दोस्तों से कुछ भी नहीं छुपाता, ऐसे ही ये आपके बहुत अच्छे दोस्त बनेंगे जिससे आप इनसे कुछ भी कभी ना छुपाएं। हाँ, ये हर चीज़ के प्रति बहुत पॉजिटिव रहेंगे। अगर आपका पास्ट है, कोई भी बात है, तो ये सोचेंगे कि आप उन्हें बता दो। अगर कोई बात आप इन्हें छुपाते हैं, इनसे छुपाते हैं और वो बात इन्हें किसी और से पता चलती है और इन्हें पता चलता है कि आपने इनसे छुपाया, आपने झूठ बोला, तो ये आपसे कुछ नहीं कहेंगे, बस थोड़ा सा डिस्टेंस क्रिएट करने लगेंगे, आपसे बातचीत करना कम कर देंगे और अकेले बैठ के रोएंगे कि मुझ में कहाँ कमी थी, मेरे प्यार में कहाँ कमी थी। अब देखिए, स्वाभाविक सी बात है कि अगर कोई इंसान आपके लिए इतना कुछ कर रहा है तो वो आपसे झूठ की उम्मीद तो नहीं करेगा, झूठ की उम्मीद तो नहीं करेगा। तो बस इनकी आदत इतनी होगी कि ये आप पर गुस्सा नहीं करेंगे कि आप पर बरस पड़े कि तुमने ये किया, तुमने वो किया, नहीं, ये आपसे कुछ नहीं बोलेंगे, बस थोड़ा सा डिस्टेंस क्रिएट करेंगे और अकेले में रोएंगे, अकेले में रोएंगे। ये किसी से बताएंगे भी नहीं कि आपने इनसे, जैसे कि आपने इनसे झूठ बोला, ये किसी से बोलने वाले भी नहीं है कि आपको लो फील कराए, डाउन करें आपको, नहीं। बस ये अकेले अकेले सैड रहेंगे, अकेले अकेले घुटेंगे, आपसे कुछ कहेंगे नहीं, ऐसे ऐसे इंसान होंगे ये। इन्हें जैसे कि घूमना फिरना, दोस्तों के साथ मस्ती करना, कैंपिंग करना, राफ्टिंग करना, एडवेंचर करना इन्हें बहुत ज़्यादा पसंद होगा। जी हाँ, जैसे कि हो सकता है कि इन्हें बहुत अच्छा डांस आता हो, मतलब थोड़ा सा डांस का शौक़ हो इन्हें, इनका पैशन हो सकता है डांस, समझ रहे हैं। और अगर इन्हें डांस नहीं भी आता ना तो भी उछल कूद कर ही लेते हैं अपने मन का जो भी इन्हें जो भी आता है। ये ऐसे नहीं कि शर्मीले टाइप के नहीं कि मुझे नहीं आता, मुझे नहीं करना, मुझे नहीं करना, बस इन्हें तो बस खुशी तलाशने का ये मौका ढूंढते रहते हैं, खुशियाँ ढूंढते रहते हैं, छोटी छोटी चीज़ों में भी खुशियाँ ढूंढ लेते हैं और बस मस्त रहते हैं। ऐसे होंगे आपके फ्यूचर स्पाउस। ईश्वर के प्रति बहुत आस्था होगी इनकी, बहुत ही ज़्यादा, और ये अपनी लाइफ की सारी प्रॉब्लम, सारी सिचुएशन एंजल्स को समर्पित कर देते हैं। ये किसी को बहुत ज़्यादा मानते होंगे, जैसे कि जिस भी धर्म से होंगे ये किसी न किसी को ये बहुत ज़्यादा मानते होंगे और अपनी हर बात उनसे शेयर करते होंगे। लाइक जैसे कि ये महादेव को मानते हों, श्री कृष्ण को मानते हों, हनुमान जी को मानते हो, माँ भगवती को मानते हों और गुरु नानक देव को मानते हो, फादर को मानते हो, जिनको भी मानते हैं ये उन्हें अपना एक अच्छा दोस्त समझते हैं और उनसे सारी बातें शेयर करते हैं कि ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, ऐसा हुआ। ये समझ लीजिए। मदरली तो इतने ज़्यादा होंगे कि हम आपको क्या ही बताएं।
इतने ज़्यादा मदरली होंगे, हर किसी के प्रति इनका जो सरल स्वभाव है ना, इतना नॉलेज होने के बाद भी एटीट्यूड, अहंकार, घमंड इनके अंदर ज़रा सा भी नहीं है। आपको पता है लोग चार शब्द क्या पढ़ लेते हैं, उनको लगता है कि वो तो बस अब धरती पे कदम ही नहीं रखेंगे, फिर वो दूसरों को डाउन करना शुरू कर देते हैं। आपकी योग्यता इस बात में नहीं है कि आपको ये चीज़ें आती हैं, है ना। आप अगर अपने आप को महान बनाना चाहते हैं, ऊंचा उठाना चाहते हैं, आपको लगता है कि आप बड़े हैं, तो आप दूसरों को डाउन करके बड़े नहीं होते, आप दूसरों को उठा करके, दूसरों को समझ करके, समझा करके बड़े बनते हैं, है ना। तो इनके अंदर जो योग्यताएं हैं, इनके अंदर जो टैलेंट है बहुत सारी चीज़ों का, उसका इनके अंदर कोई भी गुरूर नहीं है, कोई भी घमंड नहीं है। ये किसी को भी नीचा दिखाने वाले नहीं होंगे, समझ रहे हैं। ये बड़े प्यार से लोगों को समझाने वाले होंगे कि ये ऐसा है, ये ऐसा है, ये ऐसा है। मतलब कि क्या ही बताएं कि डियर, ये बहुत ही बहुत ही अच्छे इंसान होंगे जो आपके फ्यूचर स्पाउस होंगे। इनका जो हार्ट चक्र है ना, वो अवेक होगा। इनका जो हार्ट चक्र है, ये जो भी बोलते हैं दिल से बोलते हैं, दिल से सोचते हैं। ऐसा नहीं कि दिमाग की कमी है इनके पास, दिमाग बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये रिश्तों में कभी दिमाग यूज़ नहीं करते। इन्हें पता है कि दिमाग का इस्तेमाल जहाँ करना है वहीं पर करना है। रिश्तों में दिमाग से खेलने वाले इंसान नहीं होंगे। और आपको पता है कभी कभी थोड़ी बहुत अनबन तो होती है जो दिल के रिश्ते होते हैं, क्योंकि वो स्क्रिप्टेड नहीं होते हैं, वहाँ पर एक पहले से स्क्रिप्ट नहीं तैयार की जाती, समझ रहे हैं। तो थोड़ा सा तो अनबन होती रहा करेगी आप दोनों की, जैसे कि आपने इनसे कुछ बताया नहीं, आपने इनसे कुछ छुपा लिया तो इन्हें बुरा लगेगा, आपने इनकी कोई बात नहीं मानी तो थोड़ा सा दुखी हो जाया करेंगे ये। लेकिन हाँ, अगर आप इन्हें प्यार से मनाएंगे तो मान भी जाया करेंगे। इन्हें मनाना बहुत ही आसान है, आप इन्हें प्यार से गले लगा लो, बस ये मान जाएंगे। इतने सरल स्वभाव के इंसान होंगे, सच बताएं। एक बहुत अच्छी बात यह है कि ये इंडिपेंडेंट होंगे। जी हाँ, ये अपनी लाइफ में फिनेंशियली बहुत सक्सेसफुल इंसान होंगे। ये मेल हो या फिर फीमेल हो, आप इतना समझ लीजिए, ये मेल हो या फिर फीमेल हो, ये बहुत सक्सेसफुल इंसान होंगे और इनके अंदर बहुत सारा प्यार होगा। जरा सा भी डरपोक नहीं होंगे, स्ट्रेंथ की इनके अंदर कोई कमी नहीं होगी, समझ रहे हैं। हर फील्ड में सक्सेस पाने वाले इंसान होंगे ये। लेकिन सक्सेसफुल तो हैं, पर पैसों की क्या वैल्यू होती है, क्या अहमियत होती है, इन्हें बहुत अच्छे से पता होगा, क्योंकि इन्होंने अपनी ज़िंदगी में जो रुतबा कमाया है, जो पैसे कमाए हैं, वो अपनी मेहनत से, इन्हें विरासत में कुछ नहीं मिला। आपको पता है, जैसे कि किसी भी चीज़ की इज्जत ना करना, ये सब वही लोग करते हैं जिससे कोई भी चीज़ आसानी से मिल जाती है, प्यार हो या पैसा हो। अगर आपको आसानी से मिल गया तो आप उसकी वैल्यू कभी समझेंगे नहीं कि कैसे आया है ये। लेकिन जिस इंसान को बड़ी मेहनत से चीज़ें बनानी पड़ती हैं वो उसकी इज़्ज़त हमेशा करता है, उसकी कद्र हमेशा करता है, उसकी वैल्यू समझता है। ऐसे ही ये जो पर्सन है, ये इतने जो सक्सेसफुल हुए हैं अपनी बदौलत, अपनी मेहनत के बदौलत। ये नहीं कि इन्हें विरासत में मिली है, दादा बाबा चाचा काका की विरासत है, ऐसा नहीं है। इन्होंने खुद कमाया है, खुद कमाया है सब कुछ। तो इस वजह से हर एक चीज़ की वैल्यू करना समझते हैं और आपको इतना प्यार देंगे, आपकी इतनी कद्र करेंगे, आपकी इतनी रेस्पेक्ट करेंगे कि आप भी क्या याद रखेंगे। आपको भी लगेगा कि हाँ, क्या दुनिया में इतने अच्छे इंसान भी होते हैं, आप खुद सोचेंगे। अब हम आपको एक बात बताएं, ये थोड़ा सा अपने आप को जैसे कि मेंटेन करके रखना पसंद करते होंगे। इन्हें सेल्फ लव है बहुत ज़्यादा, खुद से बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं। बहुत सारे लोगों के लिए हमें ऐसा लगता है कि इनका खुद का अपना बिजनेस होगा, ये किसी की जैसे कि नौकरी करने वाले इंसान नहीं होंगे, क्योंकि इन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि कोई इन पर हुकूमत करे कि तुम ये करो, तुम वो करो, सर आ रहे हैं सैल्यूट करो, नमस्कार करो। इन्हें जैसे कि ये सब पसंद नहीं है। तो हमें ऐसा लगता है कि 80% लोगों की फ्यूचर स्पाउस बिजनेसमैन होंगे, उनका खुद का अपना बिजनेस होगा, वो जो भी करते होंगे उनका खुद का अपना होगा, क्योंकि उन्हें बिल्कुल भी लाइक फ्रीडम लवर होंगे वो। उन्हें बिल्कुल भी ये बात पसंद नहीं है कि अगर उनका मन हो रहा है घूमने का और कोई उनसे कहे कि तुम नहीं घूम सकते, तो वो उन्हें पसंद नहीं होगा। तो वो जहाँ तक करके बिजनेसमैन होंगे। कुछ लोगों के लिए उनकी जो जॉब भी होगी ना, बहुत अच्छी पोजीशन पर होगी, समझ रहे हैं, ऐसे इंसान होंगे डियर आपके फ्यूचर स्पाउस। तो बहुत बहुत शुभकामनाएं, हाँ जी, बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपको इतना अच्छा हमसफ़र मिल रहा है, इतना प्यार करने वाला, इतनी केयर करने वाला, तो ये तो खुशी की बात है ना। I hope आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल भी मत सोचिए, क्योंकि डियर लोगों का काम तो कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर 2, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल स्पिरिचुअल लव 1111 में।
डियर, आपने चूज़ किया है पाइल नंबर 2 को और आप जानना चाहते हैं कि आपके भाग्य में कैसे पार्टनर लिखे हैं, आपके फ्यूचर स्पाउस कैसे होंगे, कौन होंगे। चलिए सब कुछ डिटेल में बताएंगे। इसके पहले हम साइन और एलिमेंट्स की बात कर लेते हैं, डेट ऑफ बर्थ की बात कर लेते हैं, बर्थ मंथ की बात कर लेते हैं और इनिशियल की बात कर लेते हैं। ठीक है, इधर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन बहुत स्ट्रांग है, वृषभ, कन्या, मकर राशि, समझ रहे हैं। और देखिए इधर जो एक साइन है वो बहुत स्ट्रांग है, वो है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस भी है। जी हाँ, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस भी है। मिथुन, तुला, कुंभ राशि। लेकिन एरीज, लियो, सैजिटेरियस थोड़ा सा कम है, थोड़ा सा। ठीक है, अब हम डेट ऑफ बर्थ की बात करें। इनका जन्म किसी भी महीने की 10 तारीख, 4 तारीख, 2 तारीख, 6 तारीख, 3 तारीख, 5 तारीख, 8 तारीख, और 1 तारीख, 7 तारीख, 8 तारीख और देखिए 9 तारीख, क्या बात है, 27 तारीख, 15 तारीख, 21 तारीख, 12 तारीख, 30 तारीख और 13 तारीख, 31 तारीख, इस डेट में इनका जन्म हुआ होगा। ये है इनकी डेट ऑफ बर्थ आपके फ्यूचर स्पाउस की, जो आपके भाग्य में लिखे हैं। ठीक है, बर्थ मंथ की बात कर लेते हैं। इनका बर्थ मंथ हो सकता है मार्च, मई, जून, फरवरी, अप्रैल, अक्टूबर, जुलाई। जुलाई बहुत स्ट्रॉन्ग है, अगस्त और दिसंबर। ठीक है, ये है बर्थ मंथ। चलिए अब हम नाम के इनिशियल की बात कर लेते हैं। इनके इनिशियल की बात कर लेते हैं। I, I, N, C, U, S, G, K, R, T, P, A, B, L। ठीक है, ये है इनके नेम का इनिशियल। आपका भी हो सकता है। अभी हमारा पता है, हमने आपकी एनर्जी चेक की, इधर कार्ड थोड़े से उल्टे पुल्टे आ रहे थे तो हमें लगा कि पहले हम आपकी एक बार एनर्जी चेक कर लेते हैं। अब हम आपकी एनर्जी से इतने इम्प्रेस हुए हैं, इतने इम्प्रेस हुए हैं, क्या बताएं। चलिए इस रीडिंग की शुरुआत एक सॉन्ग के साथ करते हैं। स्पेशली ये जो फीलिंग्स होंगी ये आपकी होंगी, आपके पार्टनर के बारे में बाद में बताएंगे, पहले हम आपके बारे में बात करें, क्योंकि आप इतने पॉजिटिव इंसान हैं, आप इतने पॉजिटिव इंसान हैं, इतने स्पिरिचुअल हैं, इतने समझदार, इतने अंडरस्टैंडिंग, हम क्या ही बताएं आपको। इस वजह से हम आपको एक सॉन्ग सुनाते हैं, उसके बाद बताते हैं कि कैसे होंगे आपके फ्यूचर स्पाउस, ठीक है। यह आपकी एनर्जी होगी आपके पार्टनर के लिए, क्या पता आप उनसे मिल भी चुके हों। आप ध्यान से सुनिए, ठीक है। तू आता है सीने में जब जब सांसें भरती हूँ, तेरे दिल की गलियों से मैं हर रोज़ गुजरती हूँ। हवा के जैसे चलता है तू, मैं रेत जैसे मुड़ती हूँ। कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ। तेरी नज़र का सफ़र तुझ पे ही आके रुके, कहने को बाकी है क्या, कहना था जो कह चुके। मेरी निगाहें हैं तेरी निगाहों पे, तुझे खबर क्या ओ बेखबर। मैं तुझसे ही छुप छुप कर तेरी आंखें पढ़ती हूँ। कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ। तू आता है सीने में जब जब सांसें भरती हूँ, तेरे दिल के गलियों से मैं हर रोज़ गुजरती हूँ। हवा के जैसे चलता है तू, मैं रेत जैसे उड़ती हूँ। कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ।
ये आपकी फीलिंग्स है आपके पार्टनर के लिए, मतलब कि आपके फ्यूचर स्पाउस के लिए। हमें ऐसा लगता है कि कुछ लोग तो मिल चुके हैं, हाँ जी कुछ लोग तो मिल चुके हैं, और जो नहीं मिले ना उनके बारे में बता देते हैं, और जो मिल चुके हैं वो भी श्योर हो जाएंगे कि हाँ यही है मेरा फ्यूचर स्पाउस, यही लिखा है मेरे भाग्य में। एक तो बहुत ही ज़्यादा ड्रामेबाज इंसान, अकड़ू, नाटक करने वाला, नाटक करने वाली, 100 ड्रामे दिखाने वाली, समझ रहे हैं, ऐसे इंसान होंगे। और एक नंबर के लड़ाकू, छोटी छोटी बातों में गुस्सा करना, छोटी छोटी बातों में लड़ाई झगड़े करना, और प्यार के लिए जैसे कि तरसा देना, समझ रहे हैं, इक्वल गिव एंड टेक ना करना, इक्वल गिव एंड टेक ना करना, अपने काम में बिजी रहना, ऐसा इनका नेचर होगा। अब बताइए, कोई इंसान ऐसा है और आप उससे बेपनाह मोहब्बत करें, जो आपसे बात ना करे, आपको टाइम ना दे, हाँ, अपने आप में बिजी रहे और आपसे बात बात पे झगड़े भी करे और उसके बाद आपको मनाए भी ना, आपको ही उसे मनाना पड़ता है। और पता है क्या करते हैं ये झगड़ा करते हैं, गुस्सा करते हैं छोटी छोटी बातों पे, बहुत ज़्यादा पॉजेसिव, बहुत ज़्यादा रोक टोक करने वाले, लेकिन बाद में खुद ही गुस्सा करेंगे, खुद ही आप पर ब्लेम करेंगे, खुद ही आपको उल्टा सीधा बोलेंगे और ऊपर से खुद ही नाराज़ भी हो जाएंगे कि आप इन्हें मनाओ, ऐसी उम्मीदें भी करते हैं ये समझ लीजिए ऐसे इंसान होंगे। इनकी जो एनर्जीज है ना वो थोड़ी इम्बैलेंस रहती हैं, इनकी जो मस्कुलाइन और फेमिनाइन एनर्जी है वो थोड़ी इम्बैलेंस रहती है। इसी वजह से कभी तो बहुत ही ज़्यादा प्यार और कभी बहुत ज़्यादा तकरार, मतलब कि कभी बहुत ज़्यादा मेहरबानी दिखा देते, प्यार की बरसात कर देते हैं, और कभी-कभी तो 10 दिन की छुट्टी कर देते हैं। ऐसे इंसान होंगे आपके फ्यूचर स्पाउस। जी हाँ, क्योंकि एनर्जी बैलेंस नहीं है ना, कभी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल तो कभी बहुत ज़्यादा इमोशनल। ये थोड़ा सा ज़्यादा प्रैक्टिकल सोचने वाले इंसान होंगे, हर चीज़ में लॉजिक चाहिए होता, लॉजिकल। इन्हें प्यार का भी एक लॉजिक चाहिए, समझ रहे हैं। जैसे कि एक होता है ना कि जिससे प्यार होता है हम उसके सामने स्मार्ट बनने की कोशिश नहीं करते, हम जैसे हैं उसके सामने वैसे रहते हैं। पता है जब किसी से ट्रू लव होता है ना, सच्चा प्यार, तो हम उसके सामने पता है कैसे हो जाते हैं, जैसे हम अपनी माँ के सामने होते हैं। क्या आप अपनी माँ के सामने ओवर स्मार्टनेस दिखाने की कोशिश करते हैं कभी? नहीं ना, क्योंकि माँ आपको बेहतरीन तरीके से जानती है। फिर आप माँ के सामने बच्चे हो जाते हैं बिल्कुल। आपको पता है ये प्यार में बाबू सोना जादू टोना क्यों चलता है? क्योंकि ये गलत नहीं है, इंसान उसके सामने बच्चा हो ही जाता है, बच्चा हो ही जाता है उसके सामने, जिससे वो प्यार करता है ना, उसके सामने बिल्कुल ऐसा हो जाता है जैसे कि वो अपने पेरेंट्स के सामने होता है। उसके सामने वो एक स्मार्टनेस नहीं दिखाता है, ओवर एक्टिंग नहीं करता है, ओवर रिएक्ट नहीं करता है। ये जो भी चल रहा है आजकल ये गलत नहीं है, ये कहीं ना कहीं गलत रूप ले लेता है आगे चलकर, लेकिन शुरू शुरू में जो जज्बात होते हैं ना इनके, ये जो बाबू ने खाना खाया नहीं खाया, हाँ इसका बहुत जम के मजाक उड़ाया जाता है, लेकिन ये जो बच्चापन वाली फीलिंग्स है ना, ये प्यार के साथ उम्र ही आती हैं, ये समझ लीजिए। लेकिन ये जो पर्सन है ना, ये हो सकता है कि ये ज़्यादा स्मार्टनेस दिखाने की कोशिश करते हों, आप नहीं करते हैं, आप इनके सामने बिल्कुल बच्चे बन जाते हैं। और इन्हें हो सकता है कि कभी-कभी वो बचपना पसंद ना आता हो इन्हें, क्योंकि ये बहुत प्रैक्टिकल, बहुत लॉजिकल सोचने वाले इंसान हैं। अब आपको लगता है कि जिसके सामने हम समर्पित हो गए, जिसके सामने क्या सेल्फ रिस्पेक्ट है, क्या खुद की इज्जत है, क्या वैल्यू है, जिसके सामने हमने खुद को समर्पित कर दिया, अब उसके सामने क्या हम दिखाएं, हाँ क्या दिखाएं कि हम क्या हैं। तो ऐसा ही है, आप इनके सामने बिल्कुल एक बच्चे की भांति हैं, नॉलेजेबल बहुत हैं आप, टैलेंटेड बहुत हैं आप, लेकिन आप इनके सामने बिल्कुल बच्चों की भांति हैं कि जैसे कि आपको कुछ पता नहीं है। और ये मुझे ये पसंद नहीं है, मुझे ये पसंद नहीं है, ये मत करो, वो मत करो, इस तरह की चीज़ें। हाँ, जब ये दुखी होते हैं, जब इन्हें समय की मार पड़ती है, तब ये आपके पास आते हैं बच्चे की तरह, तब ये आपके सामने बच्चे की तरह रोते होंगे। और या फिर आपके जो फ्यूचर स्पाउस होंगे बिल्कुल ऐसे ही होंगे कि समय की मार जब पड़ेगी ना उन्हें, तब वो आपके सामने बच्चों की तरह रोने वाले हैं। हाँ, गुस्सा तो जैसे कि नस नस में भरा हुआ है इनके, बहुत ज़्यादा गुस्सा करने वाले, बहुत झगड़ालू पर्सन होंगे आपके फ्यूचर स्पाउस, समझ रहे हैं। और फीलिंग्स हाइड करने वाले, आपसे बहुत प्यार करते हैं और करेंगे भी। जो लोग मिल चुके हैं उनके लिए तो करते हैं, और जो मिलेंगे उनके लिए करेंगे। आपके फ्यूचर स्पाउस आपसे बहुत प्यार करेंगे, लेकिन उनका जो हार्ट चक्र है ना, वो सोया हुआ है, समझ रहे हैं, वो एक्टिव नहीं है, तो वो चीज़ें दिल से सोच नहीं पाते, सोचते बहुत हैं। उनका कहीं ना कहीं थ्रोट चक्र भी अवेक नहीं है, उनका थ्रोट चक्रा भी, विशुद्धि चक्रा भी एक्टिव नहीं है, और कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा इनसिक्योरिटीज़ रहती हैं उनके मन में आपको लेकर। तो उनके मन में जितनी फीलिंग्स है आपको लेकर, जितना वो सोचते हैं उतना बयां नहीं कर पाते, उतना बता नहीं पाते, उतना कह नहीं पाते वो आपसे। बस सोचते हैं आपको लेकर, बहुत ज़्यादा डीपली सोचते हैं आपको लेकर। और पता है, आपको खोने से बहुत ज़्यादा डरेंगे। उनके अंदर हमेशा इनसिक्योरिटी रहेगी कि ये इतनी खूबसूरत है, ये इतना स्मार्ट है, कहीं कहीं इसका दिल किसी और पर ना आ जाए। इसी वजह से वो ज़्यादा ज़्यादा जैसे कि आपकी ज़िंदगी में रोक टोक करने की कोशिश करेंगे कि उससे बात मत करो, उससे बात मत करो, मुझे ये पसंद नहीं, मुझे वो पसंद नहीं, ज़्यादा गुस्सा दिखाने की कोशिश करेंगे। ये समझ लीजिए ऐसे इंसान होंगे। और आप एक ऐसी आत्मा हैं, हम क्या बताएं, बहुत ही ज़्यादा सुलझी हुई ओल्ड सोल, उनकी हर नादानी को, उनकी हर बदतमीज़ी को माफ़ करने वाले और उनका इंतज़ार करने वाले कि कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। ये आपको लेकर बहुत ज़्यादा पॉजेसिव होंगे नेगेटिव वे में। एक पॉजिटिव वे में पॉजेसिव होना होता है, एक नेगेटिव वे में। जब बहुत ज़्यादा इंसान शक्की हो जाता है, वो शक करना अच्छी बात नहीं होती। जहाँ प्यार है वहाँ विश्वास होना चाहिए। आपकी तरफ से ऐसा नहीं होगा, आप तो इन्हें फुल फ्रीडम देने वाले इंसान होंगे कि हाँ कोई बात नहीं। जैसे कि कितना समझदार हम बोल दें आपको, कितना जैसे कि आपको सब पता है, हर चीज़ का पता है आपको। ये आपसे 100 झूठ बोलते हैं, आपको उनका भी पता रहेगा कि ये मुझसे झूठ बोल रहा है, मुझसे झूठ बोल रहा है, लेकिन फिर भी आप कभी उनको डाउन नहीं करेंगे, कभी आप उन्हें नीचा नहीं दिखाएंगे कि तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला। आप इनसे छोटे हो बड़े हो, कुछ लोगों का हम बता देते हैं एज डिफरेंस इशू काफ़ी होगा, लॉन्ग डिस्टेंस भी होगा, लेकिन बड़प्पन आपके अंदर होगा। जैसे होते हैं ना पेरेंट्स माफ़ कर देते हैं, चलो कोई बात नहीं, माफ़ कर दिया। अब आप ऐसे होंगे कि माफ़ कर दिया, माफ़ कर दिया। हर चीज़ का तर्क कुतर्क करना आपको बहुत अच्छे से आता है, सब कुछ जानते हैं आप, लेकिन इनके साथ आप दिमाग चलाने वाले नहीं होंगे। यहाँ पर आप दिल से जुड़े होंगे बहुत ज़्यादा। ये थोड़ा सा दिमाग से इस रिश्ते को चलाने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप दिमाग से चलाने की कोशिश नहीं करेंगे, क्योंकि आप इसे दिल से जुड़ेंगे। कुछ लोग तो सोशल मीडिया के थ्रू मिलेंगे, हम बता रहे हैं जो नहीं मिले वो सोशल मीडिया के थ्रू मिलेंगे। बस इतना समझिए कि ये पेट लवर होंगे, डॉग लवर होंगे, स्टेबल भी होंगे, लेकिन ये ज़्यादा ज़्यादा फर्स्ट प्रायोरिटी अपने करियर को, अपने बिजनेस को देने वाले होंगे। ये आपको इतना टाइम नहीं देंगे, लेकिन फिर भी आप इनका इंतज़ार करेंगे। तभी हमने बताया था ना, आप गजब के इंसान हैं, आप फिर भी इनका इंतज़ार करेंगे, आप फिर भी इनसे अपना प्यार बयां करते रहेंगे, जताते रहेंगे, बताते रहेंगे। आप जैसे कि सही समय का इंतज़ार करेंगे, उस दिन का इंतज़ार करेंगे जिस दिन ये आपके प्यार को समझें। ये प्यार करें ना करें, पर आपका जो प्यार है ना वो अनकंडीशनल लव होगा। जैसे कि कोई बात नहीं, उसके पास टाइम नहीं है, वो प्यार नहीं करता, कोई बात नहीं, पर मैं तो करती हूँ ना, मैं तो करता हूँ, बस इतना ही काफ़ी है। आप ऐसे इंसान होंगे। आप इन्हें बहुत प्यार देंगे, बहुत रेस्पेक्ट देंगे, थोड़ा सा बिगड़ भी जाएंगे आपके प्यार को पाकर। ये अपने आप को कुछ ज़्यादा ही बड़ा चढ़ा मानने लगेंगे, लेकिन नहीं, लौट कर एक दिन ये आपके पास आएंगे। ये कभी-कभी तो अगर आप मिल चुके हैं तो आपने फील किया होगा कि जब इनका मन होता तभी बात करते हैं, जब इन्हें आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, जब इन्हें दूर दूर तक कोई रास्ता नज़र नहीं आता तब आप नज़र आते हैं, सिर्फ और सिर्फ आप नज़र आते हैं। हाँ, तब इन्हें लगता है कि उसके पास चलो, अब कोई नहीं रहा, अब उसके पास चलो। और आप ऐसा नहीं कि आप फिर उस वक्त इन्हें नीचा दिखाएं कि पड़ गया तुम्हें मुझसे काम, आ गए मेरे पास, ऐसे नहीं। ये ऑन ऑफ की सिचुएशन बहुत रखेंगे। आपके जो फ्यूचर स्पाउस होंगे ऑन ऑफ की सिचुएशन बहुत ज़्यादा रखेंगे। हो सकता है कि सोशल वर्कर हों ये। अब क्या है ना, डीप लेवल पर तो आप ही जानते हैं इन्हें। अब कहते हैं ना कि दूर के ढोल तो सुहावने लगते ही हैं ना। हो सकता है कि ये यूट्यूबर हों, सोशल वर्कर हों, कुछ भी, मतलब कि इनके अंडर में बहुत सारे लोग काम करने वाले होंगे, ये बहुत सारे लोगों को मोटिवेशन देने वाले होंगे, ऐसे पर्सन होंगे, ऐसे पर्सन होंगे। ये अपनी लाइफ में कोई भी डिसीजन सही से ले नहीं पाते। ये मतलब कि इनकी ज़िंदगी हमेशा दो चीज़ों में अटकी रहती है। हाँ, और अटकी रहेगी। अगर अभी आप उनसे नहीं मिले हैं तो हम बता रहे हैं, ये जल्दी कोई भी डिसीजन सही से ले नहीं पाएंगे, बहुत सोचेंगे, बहुत उलझ जाएंगे, ये चूज़ करूँ, ये चूज़ करूँ, कोई भी एक्शन ये क्लियरिटी से नहीं लेंगे। ये लाइफ में गलतियाँ बहुत करेंगे। आपके जो फ्यूचर स्पाउस होंगे आपसे झगड़े बहुत करेंगे, आपको बहुत रुलाएंगे भी और ख़ुद भी रोएंगे भी बहुत ज़्यादा। लॉन्ग डिस्टेंस तो हमने आपको बताया कि बहुत ज़्यादा होने वाला है। इन्हें ट्रैवल करना बहुत पसंद होगा। फीलिंग्स छुपाने में तो बहुत एक्सपर्ट होंगे, लेकिन हम आपको बताएं इनसे आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन होगा और आप इनके साथ कंप्लीशन फील करते हैं, आप इनके साथ खुशी महसूस करते हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि ये इंसान मेरे सामने बनावटी तो नहीं है, ठीक है, बुरा है, जैसा भी है, पर रियल है, फेक नहीं है। आप एक स्पिरिचुअल सोल हैं और जितने भी लोग स्पिरिचुअल होते हैं ना, उन्हें फेक लोग पसंद नहीं होते, उन्हें रियलिटी अच्छी लगती है। जो इंसान एक्चुअल में है बिल्कुल वो ऐसे ही रहे तो उन्हें अच्छा लगता है स्पिरिचुअल लोगों को। स्पिरिचुअल लोगों के सामने कोई ज़्यादा बनने की कोशिश करता है ना, ज़्यादा दिखाने की, ओवर स्मार्टनेस दिखाने की कोशिश करता है ना, तो चाहे वो कुछ भी कर रहा हो, कुछ भी, स्पिरिचुअल जितने भी लोग होते हैं वो उसे सख्त नफरत करेंगे, उसे बिल्कुल पसंद नहीं करेंगे। और जो इंसान नेचुरल है, रियल है, फेक नहीं है, वो कैसा भी हो, उसमें कितनी भी कमियां हों, लेकिन स्पिरिचुअल लोग उससे ज़्यादा प्रभावित होते हैं। क्योंकि देखिए, जब इंसान स्पिरिचुअल हो जाता है ना तो फेक चीज़ें पसंद नहीं करता, चाहे इंसान हो या फिर दुनिया हो।
दुनिया में बहुत सारी चीज़ें बनावटी हैं, लेकिन स्पिरिचुअल लोग नेचर के प्रति ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर कुछ भी फेक नहीं है, किसी के द्वारा बनाया गया नहीं है, वहाँ पर कुछ लोकल नहीं है, सब ओरिजिनल है। मतलब कि पेड़, पहाड़, नदियाँ, पशु पक्षी, इंसान, वो सारी चीज़ें परमात्मा ने बनाई हैं। जिसे इंसान ने बनाया है वो उससे कम प्रभावित होते हैं। लाइक स्पिरिचुअल लोग मॉल घूमना, मूवी देखना, क्लब जाना, वाटर पार्क जाना, ऐसी चीज़ें पसंद नहीं करते। जो लोकल चीज़ें जो बनाई गई हैं, इंसान के दिमाग की जो फिराक है, लाइक जो इंसानों ने बनाया है, वैसे तो इंसान को भी भगवान ने ही बनाया है, लेकिन ऐसी चीज़ें वो पसंद नहीं करते स्पिरिचुअल लोग। स्पिरिचुअल लोग कैसी चीज़ें पसंद करते हैं? जैसे कि नेचुरल झरने, नेचुरल वाटरफॉल, ठीक है, नेचुरल पहाड़, नेचुरल नदियाँ, वो सब नेचुरल चीज़ें पसंद करते हैं। जीव जंतुओं के प्रति बहुत आकर्षित होते हैं। आप ऐसे हैं और आप इन्हें क्यों झेल रहे हैं, लाइक क्यों झेलेंगे हम बता रहे हैं, क्योंकि ये आपके सामने फेक नहीं होंगे, आपके सामने रियल रहेंगे। अगर इनके मन में कुछ चल रहा है तो ये तुरंत आपसे बोल देंगे कि मुझे गुस्सा आ रहा है, बस मुझसे बात मत करो, ये वो बहुत सारी चीज़ें। लेकिन हम आपको एक बात बताएं, आपको ज़रा सा भी, इतू सा भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है। कुछ समय तक आपको जैसे कि सब्र करना पड़ेगा। वैसे तो आप अभी भी लाइक फ्लो के हिसाब से चल रहे हैं, आगे भी चलेंगे कि जैसे ईश्वर की मर्ज़ी, ठीक है, लेकिन आप इनसे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कनेक्शन फील करते हैं और करेंगे। जो लोग नहीं मिले ना, वो करेंगे स्ट्रॉन्ग कनेक्शन फील, समझ रहे हैं। आप इन्हें कभी छोड़ नहीं सकते। आपको ऐसा लगता है कि कैसा भी सही, कैसा भी सही, लेकिन कुछ तो है इससे बहुत स्ट्रॉन्ग सा जो किसी से नहीं है, जो किसी से भी नहीं है। और आप इनका उस समय तक इंतज़ार करेंगे जब तक ये सुधर नहीं जाते। लेकिन आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, आपका प्यार एक दिन इन्हें बदल के रख देगा। शुरू शुरू में इंसान नहीं समझता है, नहीं बदलता है, लेकिन एक दिन डेफिनेटली आपका प्यार इन्हें आपके पास हूबहू वैसा लेकर आएगा जैसा कि आप चाहते थे कि वो ऐसा होना चाहिए। जिसके बारे में मैं सोचती हूँ जैसा प्यार मुझे चाहिए वो वैसा होना चाहिए। तो एक दिन आपके पार्टनर आपके लिए वैसा बन कर दिखाएंगे, समझ रहे हैं आप। तो आपको ज़रा सा भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आपका प्यार एक दिन इन्हें पूरी तरह से बदल कर रख देगा। अभी जो इनकी एनर्जीज इम्बैलेंस रहते हैं ना, कभी बहुत रूड, कभी बहुत प्रैक्टिकल, तो कभी बहुत इमोशनल, बहुत भावुक हो जाना, कुछ समय बाद इनकी एनर्जीज भी बैलेंस हो जाएंगी। आपकी संगत का असर इन्हें हो ही जाएगा, समझ रहे हैं। बस आप अपने मार्ग से मत भटकना। वैसे तो आप भटकेंगे नहीं, हमें पता है आप बहुत ओल्ड सोल हैं, आप नहीं भटकने वाले, लेकिन हाँ, आपका प्यार एक दिन इन्हें बदल के रख देगा।
और ये बिल्कुल ऐसी ही ज़िंदगी जिएंगे जैसे कि आपको पसंद है। कुछ लोगों की तो यहाँ पर शादी हो जाएगी, आफ्टर मैरिड आप लोग बहुत खुश रहेंगे, बहुत ज़्यादा। लेकिन हम आपको एक बात बताएं, ये मटेरियलिस्टिक वर्ड को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी देने वाले इंसान हैं। इनको लगता है कि पैसे होने बहुत ज़रूरी हैं। आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, आपको आपके सब्र का फल ज़रूर मिलेगा। ईश्वर आपको एक ऐसा तोहफा देंगे कुछ समय बाद, जैसा आपने सोचा है वैसा बनाकर ईश्वर इन्हें आपके सामने एक दिन प्रस्तुत करेंगे। एक दिन आपका प्यार इन्हें फील होगा, एहसास होगा कि मुझे भी इसकी तरह बनना चाहिए, मुझे भी इसकी तरह सोचना चाहिए। हाँ, शुरू शुरू में हो सकता है कि बहुत प्यार दिखाएं, फिर बाद में थोड़ी सी रूडनेस दिखाएं आपको। हो सकता है कि कभी-कभी ये बहुत गुस्सा करें आपके ऊपर, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े करें और फिर आपको कभी मनाए भी ना, चले जाएं आपको उल्टा सीधा सुनाकर। आपको कभी-कभी लगेगा कि मैं मूव ऑन कर लूँ, लेकिन आपका दिल, आपकी आत्मा हमेशा इनसे जुड़ी रहेगी, हमेशा इनसे जुड़ी रहेगी। और आप चाह कर भी कभी मूव ऑन नहीं कर पाएंगे, आप चाह कर भी इनसे दूर नहीं जा पाएंगे, क्योंकि आप इनसे एक अंतरात्मा का कनेक्शन महसूस करेंगे हमेशा। आपको लगेगा कि मैं चाह कर भी इससे दूर नहीं हो सकती, चाह कर भी इससे दूर नहीं हो सकता। आप हमेशा इनके साथ खुद को बंधा हुआ सा पाएंगे, बंधा हुआ सा महसूस करेंगे, समझ रहे हैं? और आपने तो अपने जीवन की सभी परिस्थितियों को ईश्वर को सौंप दिया है, है ना, ईश्वर को सौंप दिया है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ईश्वर आपके साथ कभी बुरा नहीं होने देंगे। तो डियर, जो आपके फ्यूचर स्पाउस होंगे वो बिल्कुल ऐसे होंगे कि आपको उन्हें बहुत समय तक अनकंडीशनल लव देना पड़ेगा, अनकंडीशनल लव देना पड़ेगा। जैसे कि बिना प्यार की अपेक्षा के, लाइक आप उनसे कोई भी उम्मीद नहीं कर सकते कि ये भी मुझसे उतना ही प्यार करेगा, ये भी मुझसे वैसा ही प्यार करेगा जैसे मैं इससे करती हूँ, मैं इससे करता हूँ। आपको अनकंडीशनल लव दिखाना पड़ेगा, लेकिन आप टेंशन मत लीजिए, एक दिन सब कुछ बदल जाएगा, सब कुछ। हो सकता है शुरू शुरू में आपको लगे कि बहुत ज़्यादा गैर जिम्मेदार है और समझता नहीं है, समझती नहीं है, जैसे कि रिस्पॉन्सिबिलिटी नाम की चीज़ नहीं है इसके अंदर, अपने आप में मगन रहना और मेरी कोई केयर नहीं है, ऐसा थोड़ा सा लग सकता है कि ये अपने करियर को ज़्यादा प्रायोरिटी दे रहे हैं, आपकी कोई फ़िक्र नहीं है, ऑन ऑफ की सिचुएशन रखते हैं, जब इनका मन हुआ आ गए, जब इनका मन हुआ चले गए, आपको ऐसा फील होगा। लेकिन एक दिन ईश्वर इन्हें पूरी तरह से बदल देंगे, स्पेशली आपके लिए। ये बदलने पे मजबूर हो जाएंगे, ये समझ लीजिए। आपका प्यार, आपका सच्चा प्यार इन्हें बदल देगा। तो डियर, आपके फ्यूचर स्पाउस ऐसे होंगे, आप बस सब्र रखना, आपको फल बहुत अच्छा मिलेगा थोड़े दिनों बाद, ठीक है।
I hope आप समझ गए होंगे कि आपके भाग्य में कैसे पार्टनर लिखे हैं, आपके फ्यूचर स्पाउस कैसे होंगे, कौन होंगे, ठीक है। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि डियर लोगों का काम तो कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की परवाह नहीं करनी है, आपको अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम।